Hello everyone, Geo concepts नामक इस चैनल पर आप सभी का स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम अध्यारोपित परिच्छेदिका अर्थात Superimposed Profile को जानने और समझने का प्रयास करेंगे। साथ ही साथ इसकी निर्माण प्रक्रिया को डिजिटल रूप से प्रदर्शित भी किया जाएगा। पिछले वीडियो में हमने Serial Profile पर विस्तार से चर्चा की थी। इसमें हमने सीखा कि किसी क्षेत्र की Serial Profile बनाने के लिए उस क्षेत्र के स्थलाकृतिक मानचित्र पर कई समांतर रेखाएं खींची जाती हैं, जिनके सहारे हम क्रॉस Profile बनाते हैं और फिर एक पेज पर उन सभी Profile को एक क्रम में व्यवस्थित करके प्रदर्शित किया जाता है, जिसे हम Serial Profile या क्रमिक परिच्छेदिका कहते हैं। जबकि Superimposed Profile बनाने के लिए किसी क्षेत्र विशेष की टोपोग्राफिकल शीट पर यानी स्थलाकृतिक मानचित्र पर जो समोच्च रेखाएं होती हैं उनको काटते हुए कई रेखाएं एक दूसरे के समानांतर खींची जाती हैं और फिर उन सभी समानांतर रेखाओं पर क्रॉस Profile बनाई जाती है। उसके उपरांत इन सभी क्रॉस Profile को एक ही ग्राफ पेपर पर एक दूसरे के ऊपर अध्यारोपित करके या सुपर इम्पोज्ड करके प्रदर्शित किया जाता है, जिसे हम अध्यारोपित परिच्छेदिका या फिर Superimposed Profile के नाम से जानते हैं। इसी क्षेत्र की Serial Profile और Superimposed Profile बनाने के लिए कुछ स्टेप एक समान होते हैं, इसीलिए वो स्टेप जो Serial Profile की पिछली वीडियो में हम विस्तार से कवर कर चुके हैं उन्हें यहाँ मूक भाषा में डिजिटल रूप से प्रदर्शित किया जाएगा ताकि आपका कीमती समय बचाया जा सके। इस प्रकार स्थलाकृतिक मानचित्र पर समोच्च रेखाओं को काटते हुए एक दूसरे के समानांतर खींची गई चारों रेखाओं की क्रॉस Profile बनाने के लिए कागज़ की पट्टियां हमारे पास तैयार हो गई हैं। अब इन चारों कागज़ की पट्टियों पर अंकित किए गए समोच्च रेखाओं के मानों में से न्यूनतम और अधिकतम मूल्य के जो समोच्च रेखाएं हैं उनके मानों को ध्यान में रखते हुए हम एक ग्राफ की रचना करेंगे। अब इस ग्राफ के आधार पर रेखा ए बी के सहायता से बनाई गई कागज़ की पट्टी को रखेंगे और पिछले वीडियो में बताई गई रचना विधि के अनुसार इस ग्राफ पर एक क्रॉस Profile की रचना करेंगे, जैसा कि स्क्रीन पे दिखाया गया है। अब इसी ग्राफ के आधार पर रेखा सी डी के द्वारा बनाई गई कागज़ की पट्टी को रखेंगे और इसी ग्राफ पर रेखा सी डी की क्रॉस Profile को बनाएंगे। Superimposed Profile बनाने के लिए ध्यान रखें कि अलग-अलग क्रॉस Profile को एक ही ग्राफ पर जब बनाते हैं तो उसके लिए हमें अलग-अलग कलर का इस्तेमाल करना है या फिर अलग-अलग तरह की रेखाओं का आप प्रयोग कर सकते हैं। अब इसी ग्राफ पर रेखा ई एफ और जी एच की क्रॉस Profile बनाने के लिए यही प्रक्रिया दोहराई जाएगी।
किसी भी क्षेत्र की किसी भी प्रकार की Profile या परिच्छेदिका बनाते हुए हम दो मापक की बात करते हैं। नंबर एक क्षैतिज मापक, जिसे Horizontal Scale भी कहते हैं। नंबर दो ऊर्ध्वाधर मापक, जिसे हम Vertical Scale भी कहते हैं। इस Toposheet पर हम परिच्छेदिका बना रहे हैं उस Toposheet का मापक क्षैतिज मापक कहलाता है। यहाँ पर क्षैतिज मापक एक अनुपात पच्चीस हजार है। इसका तात्पर्य यह है कि क्षैतिज रूप से मानचित्र पर एक सेंटीमीटर की दूरी धरातल के 250 मीटर को दर्शाती है। जबकि परिच्छेदिका बनाने के लिए जिस ग्राफ की हम रचना करते हैं उसके वाई एक्सिस का जो मापक होता है उसे हम ऊर्ध्वाधर मापक या फिर Vertical Scale कहते हैं। यहाँ हम अपनी Profile के ग्राफ के वाई अक्ष पर एक सेंटीमीटर की दूरी के द्वारा धरातल की 100 मीटर की दूरी को दर्शा रहे हैं। यहाँ अर्थात हमारा जो Vertical Scale है वो एक अनुपात दस हज़ार होगा। इस प्रकार किसी क्षेत्र के स्थलाकृतिक मानचित्र पर समोच्च रेखाओं को काटते हुए एक दूसरे के समानांतर चार रेखाएं खींची गई थी और एक ही ग्राफ पेपर पर उन सभी रेखाओं के सहारे बनी हुई क्रॉस Profile को जब एक साथ एक दूसरे के ऊपर अध्यारोपित करके या Superimposed करके यहाँ प्रदर्शित किया गया है तो इस प्रकार उस क्षेत्र की Superimposed Profile हमारी बनकर तैयार हुई। इस वीडियो से संबंधित किसी प्रकार का प्रश्न या आपका बहुमूल्य सुझाव देने के लिए कमेंट बॉक्स में लिखना ना भूलें। धन्यवाद।